भाजपा सब तैयारी कर रहे हैं,
हम्म,
ब्राह्मण है और बड़ौदा की राजनीति ऐसी है, पूरे हरियाणा के अंदर सबसे ज्यादा ब्राह्मण भी बड़ौदा में है, सोनीपत हल्के में, और सबसे ज़्यादा जाट भी यहाँ पे है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो भाजपा जब वोट टिकट देगी किसी को, वो माने या ना माने, जातिगत समीकरण तो मैं बिठाऊंगे, मान के चलो सर आप भी है, आप भाजपा को कैसे यकीन दिलाओगे कि छत्तीस बिरादरी आपके साथ है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं ब्राह्मण जाति में मैंने जन्म लिया है, लेकिन मैं राजनीति में आया हूँ, अब मैं छत्तीस बिरादरी का हूँ और छत्तीस बिरादरी को मैं मानता हूँ, एक समान समझ के चलूँगा।
जी,
और ये ये हमारी शपथ है और भगवान ने मौका दिया तो ये शपथ हमारी एकदम एकदम शुद्ध शपथ रहेगी ये कि हम छत्तीस बिरादरी को साथ लेकर के चलें, किसी में भी कोई भेदभाव ना समझें। और लोगों के अंदर भी मेरी हर जो है जाति में इस बात का मालूम है कि भाई उमेश शर्मा कोई जाति पाति का भेदभाव रखने वाला नहीं है। और जहाँ तक सवाल है कि भाई भारतीय जनता पार्टी क्या जातीय समीकरण बनाएगी, देखो वो तो टिकट देने वालों का काम है, लेकिन मैं तो अपने जो है इसी मुकाम पे हूँ कि छत्तीस बिरादरी को साथ लेकर के चलूँगा। वो तो भारतीय जनता पार्टी ने देखना। और मैं समझता हूँ कि ये जात पात का जब ये जो हंगामा डंगामा है इसको छोड़ के चलेंगे जब ही राष्ट्र आगे बढ़ सकता है। अगर हम जातीय समीकरणों में घुसे रहेंगे तो ये हमारा देश फिर मजबूत कैसे बनेगा?
जी।
हमने तो मजबूत बनाना है ना राष्ट्र को। तो दोस्त, ये जाति पाति धर्म, देखो एक ही बात लेकर चलना पड़ेगा कि भारत देश हमारा है और इसके सब नागरिक हमारे हैं।
जी
और बड़ौदा हलके में चाहे जाट हैं, चाहे ब्राह्मण हैं, चाहे शेड्यूल कास्ट भाई हैं, बैकवर्ड क्लास भाई हैं या और दूसरी जातियों के भाई हैं, तो मैं तो अपनी जाति के बारे में एक ही बात है कि भाई हम मानव हैं और सब मानव हैं और सबको एक साथ लेकर चलेंगे।
जी।
बाकी भाई समीकरणों की बात है, कोई राजनीतिक अपनी अपनी विचारधारा होती है, मैं तो सबको एक समान समझता हूं और समझूंगा।
देश को महान बनाना है, देश को सुदृढ़ बनाना है, इस विषय का अभी मैं आपसे प्रश्न करूंगा। उससे दूसरा प्रश्न इसी प्रश्न से मिलता हुआ ये था, भाई भाजपा आपको टिकट क्यों दे, भाई आप सभी को ले सकते हो कि नहीं ले सकते हो?
हम्म।
जनता आपके बारे में क्या सोचे, भाई यू कदे ब्राह्मण ब्राह्मणा करे जे, कदे जाटा की वोट आप क्यों कर लोगे और बिरादरियां की वोट क्यों कर लोगे, लोगों ने क्यों कर यकीन हो छत्तीस बिरादरी ने।
देखो आप करो भाई जाट समझे ब्राह्मण ब्राह्मण, जाट तो मेरे को पहले ही कहे कि वो जाट ब्राह्मण है, और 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 जो एस सी बी सी भाई हैं वो तो हमेशा ये समझते हैं कि हमारे दुख सुख में हमेशा साथ रहता है।
अच्छा।
और जहाँ तक ब्राह्मणों की बात है भाई, ब्राह्मणों के उनके कुल में जन्म लिया है मैंने, उनका बच्चा हूँ मैं तो। लेकिन अब ये सारी बातें तो एक सामाजिक, एक प्राथमिक रचना की बातें हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि भाई मेरे को वोट क्यों देंगे सब जातियां। पहली बात तो भाई मैं हूं ग्रामीण और ये ग्रामीण हल्का है।
इस बारे में पूछता हूँ सर, मेरा प्रश्न खत्म हो जाएगा एक तो।
और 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 सुन लो, और भाई हम जो है गांव में पढ़े हैं और उस हमारे टाइम में जब हम बच्चे थे मिट्टी के तेल के दिए में हम पढ़े हैं, मिट्टी के तेल के में।
<laughs> जी। जी।
और गांव में बिजली किसी किसी को होती थी। हमने सब तरह की
मिट्टी के तेल में क्यों पढ़े सर? दिन में पढ़ लेते, रात में पढ़ना जरूरी क्या था?
भाई रात को भी तो पढ़ते थे और सुबह उठ कर भी पढ़ते थे।
<laughs> अच्छा जी। हाँ, ये बात तो सही है।
और हम बिल्कुल जो है अपनी बैठकों में ना पाती बिछा के उस पर वो बिछा करके पढ़ते थे। पाती बिछा कर पाती के ऊपर दोलड़ा, दोलड़ा बोलते हैं उसको जो कपास से बनता है वो।
टाट। अच्छा जी।
और हम जो है गांव में पढ़े हैं, गांव में पढ़े हैं, गांव ग्रामीण पृष्ठभूमि से निकले हैं और हमने जमींदार की वो झलक का हमारे को एक जुनून है कि जब किसान खेत में पानी देता है और जब ठाडी मोरी का पानी आ रहा हो और ऊपर से बिजली कड़कड़ा रही हो और सर्दी का मौसम हो और जमींदार का जब बंदा निकल जाए बेचारे का, और वो बंदा भारिया मोरी का बंदा कस्सी ते फटाफट मिट्टी डाल डाल के देना, यानी कि किसान की हम उस पीड़ा को समझते हैं कि किसान बेचारा अपनी फसल को पालता है और कोई भी आफत कोई परमात्मा की तरफ से आ जाए, कोई बाढ़ आ जाए, सूखा आ जाए, आंधी आ जाए, ऐसे फसल गेहूं की फसल खड़ी है, आंधी आ जाए, सारे बेचारे की फसल गिर जाती है।
जी।
यानी कि हम हर दुख सुख को जानते हैं और हर समस्या को निपटने के लिए हम सक्षम हैं।
ये जो आपने इतना कुछ इमेजिनेशन करके बताया भाई, ऊपर तक बिजली कड़क दियो, जाडे का मौसम और बड़, बड़ा नाका हो।
हाँ।
मैंने लास्ट टाइम जब आपका इंटरव्यू करा था उसमें एक ने कमेंट कर रखा था, भाई इतने सुथरे कपड़े पहन रहे हो, जैकेट वैकेट पहन रहे हो, आप कित बाहर निकलते होगे?
हम्म। हम्म।
आपने क्यों कर बेरा इस सौदे का, इमेजिनेशन का क्यों कर लोगों के बीच में काम करोगे?
दे, देखिए देखिए, अगर हम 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 दिन भर हर गांव में घूमते हैं, कहीं भी हम जाते आते हैं, और भाई कपड़े अगर आपको इंटरव्यू दे रहा हूं मैं या मैं गांव में भी जाऊं तो मैं किसान का बेटा क्या अच्छे कपड़े नहीं पहन सकता क्या?
बात तो सही थी उसकी। जी। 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 क्या बात है, वाह जी वाह।
कि किसान के बेटे को कोई हक नहीं है क्या? ये नेताओं के बेटे ही अच्छे कपड़े पहन सकते हैं और जो और जो जो उद्योगपति या कोई बड़े बिजनेसमैन कोई राजनीति में आए वही पहन सकते हैं क्या? एक किसान का बेटा अच्छे कपड़े नहीं पहन सकता? और आज भी मेरे पिताजी, नब्बे वर्षीय मेरे पिताजी जिंदा हैं, उन्होंने हल चलाया है।
जी।
और मैं छोटा सा था, मेरे कोई ड्यूटी क्या लगाते थे, मैं वो ज्वारे के टाइम पर अपनी माँ के साथ जाता है, छुट्टी होती सुबह जाता, कि भाई तन्ने ये सरसों लेनी है और इसमें ओरना बोलते हैं जो उसमें लगता है साथ में, ओरने में तू थोड़ी थोड़ी सरसम डालें जा, यानी कि सरसम के खूड भी साथ के साथ आ जाएंगे।
जी। हम्म। जी। गलदा जी।
तो अगर एक किसान का बेटा और आप लोगों के सामने इंटरव्यू दे और सब भाइयों को, दर्शकों को, सब भाई देख रहे हैं, वो यूं कहेंगे बोला अरे भाई, बोला हमारा भाई ने बोला थोड़े अच्छे कपड़े क्यों नहीं पहने नहा धो करके।
हाँ। जी। जी। जी।
तो अब भी आपके सामने मैं नहा करके आया हूँ, आ करके किसी गांव में से आया हूँ, तो एक अच्छे कपड़े पहन लेना तो क्या किसान के बेटे को कोई हक नहीं है?
हाँ। जी। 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 नहीं, हक जरूर है जी बिल्कुल, लेकिन थोड़ा सा यूं लगा ना भाई जैकेट वैकेट पहन ली तो यूं लगा भाई किसान की समस्या कहाँ से समझता होगा। चलो आपने इतना बताया।